आज हम लोग बात करेंगे एक appointment scheduler app के बारे में जिसका नाम है Tidy Cal हाई गाई मेरा नाम है कृपेश आडवानी यहाँ पर मैं digital tools के review करता रहता हूं for freelancers for small business owners तो आज मेरे पास एक ऐसा ही app है इसका giveaway भी होने वाला है तो वीडियो को end तक देखिएगा so usually क्या होता है हम meetings के लिए कैसे decide करते हैं we just text we ask की 10 बजे free हो साड़े 10 बजे free हो 9 बजे free हो फिर वह बोलेगा साड़े 7 बजे करेंगे शाम को और यह चीज और difficult हो जाती है when you go with international clients या पर जहाँ पर time difference होता है तो एक time पर आने के लिए कि एक meeting का time fix हो जाए उसके लिए यह वाला आप बना है and then यहाँ पर मैंने अपने predefined time slots बना के रखें for example एक 17th का है एक 18th August का है तो इन दोनों में से वह कोई भी book कर सकता है 17 प्रिसलेक करूँगा तो यह time slot से 18 प्रिसलेक करूँगा यह time slot से 18 प्रिसलेक करूँगा यह time slot से आ रहे हो नहीं आ रहे हो और meeting का link सब कोच यहाँ पर automatically generate हो जाएगा and this is the best way best and proper and structured way to schedule your appointment इस software का नाम है TidyCal, इसकी pricing के बारे में पहले बात कर लेते हैं इसका free plan भी आता हो lifetime plan भी आता है, free plan काफी limited है free plan के लिए मैं यह recommend नहीं करूँगा लेकिन जो इनका lifetime plan है जो कि यह $29 for lifetime और कोई आपको payment नहीं करनी है, इसके लिए मैं आपको recommend करूँगा यह आपको app sumo के उपर मिल जाएगा, for $29 जस्ट इसमें बहुत सारे plans भी नहीं है कि stack up करते रहा, सिफ $29 का and यह app sumo वालों ने खुद ने बनाया है इसा नहीं है कि यहां पर कोई थर्ड पर्टी है, अप्स वर ओरिजिनल के नाम से है पहले आम लोग इसके features वागरे देख लेते हैं, फिर बाद में मैं आपको end में बता हूँगा कि आपको कब लेना चाहिए, और Calendly जो इसको alternative है वो आपको कब लेना चाहिए यह करना है, description you can enter and then 15 minutes, कब-कब आप अवेलेबल रहोगे, you can select weekly यहां specific dates, specific dates वाला option पहले नहीं था, recently कुछ दिन पहले ही यह वाला option आया है और कापी अच्छा है कि मैं सिर्फ यहां पर 15 को रहोंगा and then I can add another date, कि ठीके मैं 23rd को भी अवेलेबल रहोंगा और मतलब, you can have your dates, कि आप कब-कब अवेलेबल रहोगे, कौन-कौन से टाइम पर, और you can just select weekly कि हार ठीके मैं मंडे से लेके फ्राइडे तक 8 PM तो 5 PM यहां पर अवेलेबल रहोंगा यहां अगर आपको दूसरा slot डालना है, जैसे माल लेते मैं 2 मैं सिर्फ 1 PM रहोंगा और फिर मैं 8 PM से लेके 10 PM तक रहोंगा for my international clients, ताकि वो लोग मुझे रात को भी यहां पर मिल पाए तो ऐसे हम लोग यहां पर time slots कर सकते हैं, और अगर आप लोग किसी particular date पर unavailable हो वो यहां से आप लोग कर सकते हो कि I won't be available on let's say 17th, तो 17th of August पर यहां पर नहीं जाएगा create booking type, that's it, आपक यहां पर booking बन गई है, अब यह वाला link आप लोग भीज सकते हो जिसके साथ भी आपको यहां पर meeting करनी है, तो यह रहा मेरा link यहां पर आ गया है, 17th मैंने डाला था कि मैं unavailable रहूंगा तो 17th यहां पर unavailable है, और बाकि सारे options यहां पर आपको दिख जाएंगे book करने के लिए इंटिग्रेशन के बारे मैं बात करूँ तो यहां पर आप तो Google Calendar, Apple Calendar और Microsoft को जो calendar है तीन हो से यहां पर connect कर सकते हो जैसे ही कोई भी meeting book करेगा तो यहां पर जैसे मैंने Google Calendar डालके रखा है तो यहां पर Google Calendar पर यहां पर sync हो जाएगा एक event है यहां पर एक Google Meet का link है यहां पर automatically generate हो जाएगा अगर online event है तो and then Zoom है तो Zoom से connect कर सकते हो you can import from calendar और payments collect करने का भी है आपर option है Stripe से payment कर सकते हो PayPal से collect कर सकते हो and then Zapier भी है API keys भी use कर सकते हो if you want to connect with Publi तो बहुत सारे हैं आपर आपके पास exploration के इंटीग्रेशन के लिए enough sufficient options है $29 वाले plan अब हम लोग बात करते हैं इसके कुछ advanced features के बारे में तो मैं यहां पर वापस चले जाता हूं हमारी meeting पे यह चीज में आपको बता चुका हूं let's go to advanced booking types तो availability details ठीक है कितने कितने दिन तक यहां पर बुक कर सकते हैं जैसे मैं नहीं चाहता कि ठीक है 2 महीने बात तक आप बुक करो I just want key ठीक है like let's say 14 days I hit that's it Padding time कितना चाहिए आपको कि beach में उतना आपका अश्खाली time होना चाहिए कि अगर एक meeting 30.50 बजे का तो दूसरी 30.50 बजे स्टार्ट निची बीच में आप 30 मिनिट का यहां पर Padding time रख सकते हो that's the buffer time that you can have or उसके बाद bookers can schedule within two hours तो आप लोग चाहो तो 24 hours भी कर सकते हो ठीक है and then उसके बाद location physical location बेजनी है online video conference अगर आपको करनी है तो you can select this you can select the meeting link Google meet तो जैसे ही कोई भी इस पे क्लिक करें तो automatically Google meet का यागर आप लोग जूम करोगे तो जूम करोगे तो यहां पर link automatically generate हो जाएगा group bookings भी है group bookings means मान लेते हैं कि मैं आपर एक session ले रहा हूँ yoga का session ले रहा हूँ तो मैंने कह दिया कि यार मेरे पास यह दो slots है मैंने अपने वो 10 students को भेज दिया 5 students ने आपर सुभवाला slot select कर लिया 5 students ने आपर शाम का select कर लिया तो वो group bookings पर हो जाता है तो like if you want to have that वो भी आपलोग कर सकते हो काफी useful है for those group classes online group classes के यह काफी useful है then charge for this booking अगर मुझे इसको चार्ज करना है मैं आपर consultation दे रहा हूँ therapy के लिए कुछ भी मान लेते मैं website की consultation दे रहा हूँ तो I can click charge for this booking for India PayPal or Stripe यहां से best option है तो I can select कि कितनी मुझे amount charge करना है $100 कर सकता हूँ and then if you want to ask questions कि मुझे पूछना है अगर कुछ भी required question है जैसे कि आपका phone number क्या है if I want this to be required या आपका नाम या जो भी चीज़े है तो you can have this questions to invitee उसके बाद enable package booking so a user can select multiple dates for example मैंने एक consultation package भेजा कि आप लोग मुझे चार consultation ले सकते हो तो एक ही calendar में वो बंदा है यहां पर चार dates को select कर सकता है तो यहां पर मैं चार select कर दूँगा मैं उसको मन्त का calendar भेज़ दिया अपना and then कब रहेगी frequency weekly रहेगी कि week में एक ही मिलेगी लेकिन महीने में आप यहां पर चार मिल जाएगी हर अपते में एक तो एक ही calendar में यहां पर एक साथ चार bookings यहां पर कर सकता है तो अगेन यह amazing feature है अगर आप लोग में किसी को अपनी इस वगरे सेट करना चाहते हो फिर email reminders को कस्टमाइज कर सकते हो कि कोई भी यहां पर emails जैसे उनको जाना चाहिए एक गंटे पहले क्या जाना चाहिए 24 गंटे पहले क्या जाना चाहिए और कप-कप जाना चाहिए इसके बाद add confirmation redirect अगर booking के बाद आपको अपनी website वगरे कहीं पे भी redirect कराना वह करा सकते हो private mode करोगे तो यह publicly available नहीं रहेगा सिर्फ जिनको link दोगे सिर्फ वही लोग इस page को access कर पाएंगे and booking type directory यह काम का नहीं है तो काफे सारे इसमें advanced features भी है एक और नया feature इसमें आया है date pools का यह रहा create new date pool यहाँ पर मैं click करता हूँ मैं आपर डाल देता हूँ time decide or description में कुछ भी 15 minute के हमारी मीटिंग रहेगी let's say 30 minutes की meeting रहेगी and then मैंने उनको कहा कि आप 24th August में यहाँ तो 9 बजए यह दो मैं उनको time दे रहा हूँ कि इन दोनो time पे we can have a video call let's click create date pool तो अगर जैसे मुझे मेरी team से decide करना है कि कितने बज़े हमें करना चाहिए तो I'll just send them this link and then यहाँ पर time decide यह रहा मेरा tidycal का link which I can share with my team कि भाही अब आप बताओ कि यह दो time slot है तो माल ले दे जिसे 30 लोगों को मुझे भीजना है तो जिसमें से 8 a.m. पे लोग submit करेंगे 9 a.m. पे करेंगे तो जो भी यहाँ पर time slot जो भी select करेंगे जिस पर भी maximum number votes रहेंगे वो automatically यहाँ पर select हो जाएगा and then उसको जो भी यहाँ पर contestant है इनोंने भी participate किया है उन सबको लिंक चला जाएगा कि 8 a.m. का final हुआ है अगर आपको TidyCal के बारे में और चानना है तो इसका detailed review आपको हमारे blog पे मिल जाएगा यहाँ पर सारे features हमने discuss करें तो आपको सारे embed से लेकर सारे advanced features भी आपको आप पर मिल जाएंगे along with screenshots और यह update भी होता रहेगा तो जबी भी आप लोग देखो एक बारे वाला article जाके देख लेना for latest information about TidyCal अब हम लोग बात करते है TidyCal versus Calendly के बारे में Calendly काफी popular है बहुत सारे लोग इसको बहुत पहले से use करते हैं इनका फ्री प्लान है इनका फ्री प्लान मुझे ज्यादा अच्छा लगता है compared to TidyCal अगर आपको फ्री पे जाना है तो TidyCal के बारे में बात करूं तो पेट प्लान इनका बहुत expensive हो जादा है $8 per month तो अगर आप लोग यहाँ पे 5-6 महीने with Stripe and PayPal वो भी आपको $8 पे नहीं मिलेगा यह सब आपको advanced features $12 वाले प्लान पे मिलेंगे तो for most users this is going to be expensive जो अगर आपको Stripe वग रहे चाहिए और यह भी चाहिए तो वह भी काफी expensive हो जाएगा जो आपको TidyCal है $29 per lifetime पे दे रहा है लेकिन Calendly के पास क्या है Calendly के पास यहाँ पर extra integrations advanced features compared to TidyCal Google Analytics Metapixel यह सब आपको मिल जाता है Gmail Outlook के integrations यह भी आपको मिल जाते हैं और बाके भी जो integrations हैं MailChair, Intercom, Slack तो integrations के यहाँ पर बहुत सारे options है Team Support के यहाँ पर थोड़े जादा options आपको मिल जाते हैं लेकिन उससाब से यहाँ पर प्राइस भी काफी इंक्रीज हो जाती है इससे पहले मैं आपे TidyCal का कुछ कुछ के बारे मैं बात करूँ अगर अभी तक का आप कोई वीडियो अच्छ लगाए तो थम्स अप जरूर देजेगा और एक disclaimer भी मैं दे देता हूँ कि TidyCal ने मुझे इस वीडियो के लिए sponsor नहीं किया है हाला कि अगर आपको मेरी नीची देगाई लिंक से जाके purchase करोगे तो मुझे थोड़ी commission मिलेगी बिना कुछ आपके extra cost के तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो you can support me by using my link from the description section below now cons के बाले मैं बात करूँ तो एक जो मुझे सब्चे बड़ा con लगा है universal timings यहां पर मैं set नहीं कर सकता हूँ मान लेते हैं मैंने यहां पर 5 calendars बना दिये हैं अब मैं 24th को यहां पर available नहीं हूँ 24th को सभी calendar में एक साथ अपडेट नहीं कर सकता हूँ मुझे जाकर 24 24 24 समय आपर enable करना पड़ेगा कि मैं उस date को available नहीं हूँ यह कौन लगा है second 2 calendar को मैं embed नहीं कर सकता हूँ for example मुझे इसको embed करना है तो I'll click embed on your website I'll copy code कर दूँँग and then i-frame पर यहां पर जाकर और उसके बाद कुछ इस तरीके से वह आपकी website पर दिखेगा तो यहां पर मैं अपनी website पर दो calendar नहीं डाल सकता हूँ एक ही calendar डाल सकता हूँ so TidyCal is a simple solution appointment schedule करने के लिए online appointment, online meetings के लिए लेकिन इसमें बहुत सारे advanced features भी missing है जो की calendar में आपको मिल जाते है मैं Calendly नहीं यूज कर रहा हूँ खुद यहां पर मैं TidyCal यूज कर रहा हूँ for all my needs so अगर आप हो heavy user हो Calendly की तरफ जाओ नहीं हो तो TidyCal is the perfect option for you अब हम लोग बात करते हैं giveaway के बारे में जिसका आप सभी लोग काफी देर से वेट कर रहे थे तो यहां पर में पास दो TidyCal के lifetime accounts है for giveaway कैसे participate करना है पहले वीडियो को like कर लो channel को subscribe कर लो नीचे comment section में जाओ लिखो hashtag TidyCal then डालना hyphen then write me कि कैसे आप लोग इसको use कर वे कैसे आप लोग की help करेगा for example hashtag TidyCal hyphen it's going to help me with my team meetings with management of my team meetings तो जिस तरीके से भी आपको help करेगा आप लोग लिख सकते हो consultation में help करेगा freelancing business में help करेगा yoga classes ले रहे हो online classes ले रहे हो तो वो आप लोग लिख सकते हो कैसे आपको help करेगा and then यहां पर 2 lucky winners को free lifetime account मिल जाएगा मैं यह select करूँगा 30th August and आपको पिंट comments में winners के नाम मिल जाएगे और उन winners को में नीचे comment करके भी approach कर लूँगा कि कैसे उनको यह lifetime accounts मिलेंगे so that is it I am hoping to see your comments in the comment section below वीडियो को share भी कर देना it will really help me a lot and I will see you guys in the next one goodbye अश। टे में बहुत पास को युआ कर आपको युआ कर दो कि नहात मिल गल कि वीचल कर दो वाओ